Hello everyone, welcome back to the Rana Academy. तो देखिए, आप ऑलरेडी जानते हैं कि SULPHURC ACID हमने स्टार्ट किया हुआ है और आज के लेक्चर के अंदर हम ये स्टडी करेंगे कि एक लार्ज स्केल के अंदर कैसे SULPHURC ACID को मैन्युफैक्चर किया जाता है। इस प्रोसेस का नाम है CONTACT PROCESS। और हाँ, ऊपर जितने भी चैनल और जो पेजेस दिए गए हैं उनकी लिंक से डिस्क्रिप्शन बॉक्स में डाल दी है। तो बिना कोई टाइम वेस्ट किए चलिए शुरू करते हैं। सो देखिए, आज हमने SULPHURC ACID को लार्ज स्केल के अंदर कैसे मैन्युफैक्चर करना है उसके बारे में हम बात करने वाले हैं। और ये जो आप जो सारा देख रहे हो ये है इसका प्रोसेस। बहुत बड़ा प्रोसेस होता है इसलिए तो और लार्ज स्केल के अंदर काफ़ी ईजिली हम इसको प्रिपेयर कर सकते हैं। और कैसे किया जाता है, किस तरीके से किया जाता है, कैसे प्यूरिफाई किया जाता है, कैसे हम उसका कैटलिस्टिक ऑक्सीडेशन करते हैं, लास्ट में कैसे प्रिपेयर किया, ये सारी बातें जो है हम अच्छे से एक एक करके यहाँ पे स्टडी करेंगे। उसमें कई सारे स्टेप्स हैं, बट कोई बात नहीं, एक एक करके जब स्टडी करेंगे ना एट द एंड आपको वैसे ही याद हो जाएगा। और लास्ट में हम इसका समअप भी करेंगे, ठीक है, कि एक बारी में आपको याद हो जाए कि अच्छा पहले ये फिर ये फिर ये, इस तरह से आपको हो जाएगा। तो घबराना नहीं है, मेरे साथ बस बने रहें और एंड तक वीडियो को जरूर देखें ताकि आपको अच्छी तरह सारा प्रोसेस समझ में आ जाए। तो चलिए स्टार्ट करते हैं, ठीक है। तो बेटा देखो, सबसे पहला जो प्रोसेस है वो है सल्फर डाइऑक्साइड को प्रिपेयर करना। बिल्कुल यही हमारा सबसे पहला प्रोसेस होता है। क्या होता है ना, आ, इसके ना कई सारे स्टेजेस हैं। पहले हम क्या करेंगे, सल्फर डाइऑक्साइड को बनाएँगे, फिर उस गैस को हम प्यूरिफाई करेंगे, फिर सल्फर ट्राइऑक्साइड बनेगा, सल्फर ट्राइऑक्साइड बनने के बाद जाके हमारा SULPHURC ACID बनेगा। तो ये जो प्रोसेस है स्टेप बाय स्टेप कैसे करना है ये उसके बारे में हम यहाँ पे बात कर रहे हैं। देखिए, सबसे पहले यहाँ पे दो तरीकों से आप सल्फर डाइऑक्साइड बना सकते हो। पहला तरीका क्या है, आपको दिया हुआ है कि हम क्या करें, जो मेटेलिक सल्फाइड है ना उनको एयर की प्रेजेंस में रोस्टिंग कर दें, ठीक है। मैं आपको एक दो बातें बताता हूँ। इसमें जो सबसे बेस्ट जो यहाँ पर हम अपना जो कहते हैं मेटेलिक सल्फाइड जो हम लेते हैं वो है हमारे पास, that is iron pyrites. Iron pyrites basically होता है आपका, आ, मैं ये, ये that is F E S two, yes F E S two. तो देखिए एफ ई एस टू ये क्या है, ये हमारा आयरन पायराइट है। This is known as iron pyrites. तो मैं पहले आपको ना अच्छे से समझा दूँ कि किनका हम ज्यादातर इस्तेमाल करते हैं, ठीक है। तो आप यहाँ पे आयरन पायराइट का यहाँ पे हम बेसिकली इस्तेमाल करते हैं। और under the presence of oxygen, large amount of oxygen हमें चाहिए होती है, हम इसको यहाँ पे रिएक्ट करते हैं और यहाँ से फाइनली प्रोड्यूस होता है आपका, पहले बात तो फेरिक ऑक्साइड बनेगा F E two O three. हमने देखा होगा कि बड़े कई प्रोडक्ट्स तो याद ही हो जाते हैं ना कि इससे रिएक्ट करेगा तो यही बनेगा, हमें पता ही है।
प्लस हमारे पास बनता है बेटा सल्फर डाइऑक्साइड, जो फाइनली एक्चुअली हमें ये चाहिए होता है इनिशियल स्टेज के अंदर। ये हमारा स्टेज नंबर वन है। तो बहुत सिंपल है, पहले मैं इसको थोड़ा जल्दी से बैलेंस कर देता हूँ। ये हमारा टू है ना, यहाँ पे ऑक्सीजन की मात्रा ज़्यादा होती है, यस। तो आ, मैं आपको इसको एक काम करता हूँ, इसको बैलेंस करके बताता हूँ। ये हमारे पास यहाँ पे बेटा टू हो जाएगा, ठीक है। सल्फर यहाँ पे चार आएगा और ये एट हो गया तो यहाँ पे एट आ जाएगा आपके पास, ठीक है। और टोटल मिला के हमारा जो ऑक्सीजन है छः आठ बाईस, तो इलेवन यहाँ पे आ जाएगा। तो इस तरीके से बेटा आपका ये पूरा बैलेंस हो जाता है। So this is the first, कहते नहीं होते पहला क्या करना है, तो पहले ये करना होता है आपने, ठीक है। इसके अलावा दूसरा तरीका क्या है, आप लुजियाना सल्फर ले लीजिए। लुजियाना सल्फर जो है 99.5% प्योर होता है। और अब आप क्या करेंगे, उसको जो प्यूरिफाइड एयर होती है ना, उसमें से कोई डस्ट पार्टिकल ना हो, तो उससे क्या कर दीजिए, आप उसको बर्न कर दीजिए, ठीक है। तो जब आप लुजियाना सल्फर को ऑक्सीजन की प्रेजेंस में बर्न करते हो तो आपके पास फिर से वही बनता है, that is sulphur dioxide. तो मतलब कहने का मतलब यही है कि या तो आप ऊपर वाला मेथड यूज कर लीजिए या तो ये वाला मेथड यूज कर लीजिए, बात एक ही है, ठीक है। तो ये तो हो गया मेरा स्टेप नंबर वन। अब आ, सवाल ये है कि सर ये तो स्टेप नंबर वन हो गया, स्टेप नंबर टू क्या है? देखो यार, गैस तो आपने बना ली, अब गैस बना ली तो नेक्स्ट स्टेप क्या होना चाहिए, उसको प्यूरिफाई करना होता है। तो चलिए अब जल्दी से मैं आपको इसको प्यूरिफाई करके दिखाता हूं। देखिए प्यूरिफिकेशन के अंदर ना हम ये जो मिक्सचर तैयार होता है, ठीक है, जिसमें हमारे पास सल्फर डाइऑक्साइड है और जो हवा हमने यहाँ पे इस्तेमाल करी उसमें कई सारी इंप्योरिटीज होती हैं, उन इंप्योरिटीज को रिमूव करने के लिए अपने डिफरेंट डिफरेंट चेंबर्स में हम डालते हैं। देखिए अब इसकी क्लैरिटी के लिए मैं आपको यहाँ पे दिखाता हूं मैं क्या बोलना चाहता हूं। ये देखिए, सबसे पहले अगर आप थोड़ा ध्यान से देंगे तो सबसे पहले हमारे पास यहाँ पे डस्ट चैम्बर है, ठीक है। अब ऑब्वियस है कि डस्ट चैम्बर के अंदर डस्ट को रिमूव करने की बात हो रही होगी। अब डस्ट को रिमूव कैसे किया जाता है, मैं थोड़ा सा ना आपको यहाँ पे आइडिया देना चाहूंगा कि एक्चुअली में क्या-क्या होता है। इसके अंदर ना कई सारी ना वायर्स लगाई जाती है। क्या लगाई जाती है? कई सारी वायर्स। उन वायर्स में हाई पोटेंशियल करंट जो है वो फ्लो करता है। हाई पोटेंशियल करंट फ्लो होने की वजह से जो थोड़े बहुत डस्ट पार्टिकल्स यहाँ पे हमें मिलते हैं उनको ऑपोजिट, ऑपोजिटली चार्ज्ड इंडक्शन की वजह से ऑपोजिटली चार्ज वो हो जाते हैं, तो वो उनको अपनी तरफ अट्रैक्ट कर लेते हैं। इससे क्या होता है कि मेरा जो डस्ट चैम्बर है वो जितने भी हवा में जो डस्ट पार्टिकल्स होंगे उनको अपनी तरफ क्या कर लेगा, अट्रैक्ट कर लेगा, ठीक है। उसके बाद उसको स्क्रबर में भेजा जाता है उसको वॉश आउट करने के लिए। मतलब ये कि थोड़ा बहुत अगर और भी कोई डस्ट पार्टिकल्स होंगे तो पानी की प्रेजेंस में उसको अच्छी तरह से साफ किया जाता है। इसमें वो क्या होता है, प्रॉपर डस्ट रिमूवल, मतलब पूरी तरह उसका अंदर का जो जो गंदापन होता है, जो डस्ट होता है, वो अच्छे से रिमूव हो जाता है।
उसके बाद नेक्स्ट स्टेप होता है, अब देखो तुमने पानी का इस्तेमाल करके इसको गीला कर दिया, अब उसको सुखाना भी तो है, मुझे एंड में ड्राई गैस चाहिए होती है। तो जो ड्राई गैस हमारे के लिए हम जो क्या कहते हैं उसको डिहाइड्रेटिंग एजेंट, जो सल्फ्यूरिक एसिड है उसी का ही इस्तेमाल करते हैं। मैं आपको एक बात बताऊं, कितनी मजेदार बात है कि सल्फ्यूरिक एसिड को प्रोड्यूस करने के लिए हम सल्फ्यूरिक एसिड का ही इस्तेमाल करते हैं, वो भी कॉन्सेंट्रेटेड फॉर्म के अंदर होता है। तो आप देख सकते हो ये रहा कॉन्सेंट्रेटेड फॉर्म के अंदर। इससे क्या होता है, एट द एंड आपको बिल्कुल प्योर फॉर्म के अंदर जो सल्फर डाइऑक्साइड है वो हमें मिल जाता है। लेकिन एक ना सबसे बड़ी प्रॉब्लम होती है, अच्छा अब बोलेंगे सर मैं इतना प्यूरिफाई कर क्यों रहा हूँ, रीजन क्या है? एक्चुअली रीजन है ये वाला चैम्बर आपका, ये जो कॉन्टैक्ट चैम्बर आप देख रहे हो, ये जो चैम्बर है ना एक्चुअली इसके अंदर ही इसकी कैटलिटिक ऑक्सीडेशन होगी ताकि सल्फर ट्राइऑक्साइड बन सके। अब कैटालिटिक ऑक्सीडेशन करने के लिए वो प्योर होना बहुत इंपॉर्टेंट है। अगर मान लीजिए वो इम्प्योर हुआ तो क्या होगा, इम्प्योर होने की वजह से जो हमारा कैटलिस्ट होता है ना वो अपनी एफिशिएंसी खो देता है। तो जिस जिस तरीके से वो काम कर सकता है या जिस एफिशिएंसी से वो काम कर सकता है वो बिल्कुल नहीं काम कर पाएगा। और सबसे बड़ी प्रॉब्लम बात बताता हूँ, ये जो आर्सेनिक का जो यहाँ पर टावर आप देख रहे हो ना, ये आर्सेनिक को रिमूव करने के लिए यूज किया जाता है। अब आपको मैं क्लियर कर दूं बात को, which is very very important to understand. Arsenic जो है ना अगर प्रेजेंट होगा तो आर्सेनिक जो है वो एज ए पॉइजन की तरह काम करता है किसी भी कैटलिस्ट के लिए, तो उसकी जो एफिशिएंसी है वो बिल्कुल ही लगभग जीरो ही कर देता है। तो इसलिए ये सारा कुछ करना पड़ता है। तो एक बार ध्यान से समझें क्या क्या किया हमने। तो स्टेप नंबर वन क्या था, देखो स्टेप नंबर वन था, हमने जो पहले यार इसको स्क्रबर से पास किया है ना। पहले मैं बताता हूँ, नहीं डस्ट चैम्बर से पास किया। डस्ट चैम्बर वाले को इलेक्ट्रिक प्रेसिपिटेटर भी कहा जाता है। मैं आपको मोटी मोटी भाषा में समझाता हूँ। जो हमारे पास इलेक्ट्रिक, अच्छा मैं एक काम करूँ आपको थोड़ा ना और अच्छे से क्लैरिटी में समझाने के लिए एक काम मैं करता हूँ, रुको, आ, हाँ ये वाला, ये हम अपने सेकंड प्रोसेस पे है ना, हाँ ये यहाँ चलते हैं। तो जैसे मैं आपको कह रहा था, तो ये है आपका बेटा जो पूरा प्रोसेस टेक प्लेस आपका करता है। तो क्या होगा, कहता है कि हमारे पास जो मिक्सचर है, ठीक है, उसको प्यूरिफायर से हम पास करेंगे और उसको कहा जाएगा आपका क्या, इलेक्ट्रिक प्रेसिपिटेटर। अपनी बुक लीजिए, उसमें मार्क कर लीजिए जो मैं बता रहा हूँ आपको। इस चैम्बर के अंदर क्या होते हैं, वायर्स होते हैं जो कि हाई इलेक्ट्रिक पोटेंशियल में होते हैं। इससे जितने भी सॉलिड पार्टिकल्स होंगे उनको अपनी तरफ अट्रैक्ट कर लेगा, बात खत्म, पहला पार्ट हो गया। उसके बाद उसको वाटर स्क्रबर से पास किया जाएगा, जिसके अंदर जितने भी मतलब छोटे बड़े और डस्ट पार्टिकल्स होंगे वो उससे धुल जाएंगे और वो उससे रिमूव हो जाएंगे। उसके बाद नेक्स्ट स्टेप होता है उसको अच्छे से ड्राई करना, और ड्राई करने के लिए हम कॉन्सेंट्रेटेड सल्फ्यूरिक एसिड का इस्तेमाल करेंगे। हमने उसको सुखा लिया और सुखाने के बाद लास्ट है कि उसको आर्सेनिक प्यूरीफायर में से पास किया जाए, ताकि उसमें थोड़े से भी जो आर्सेनिक ऑक्साइड के ट्रेसेस हैं वो भी अच्छे से रिमूव हो जाए। तो ये सारा कुछ जो है हमें करना होता है प्यूरिफिकेशन के दौरान।
I hope यार ये बात अच्छी तरह आप समझ गए होंगे कि मैं क्या बोलना चाहता हूँ, राइट? Very good. इसके बाद नेक्स्ट स्टेप क्या है, है ना? देखिए, पहला था सल्फर डाइऑक्साइड बनाना, बना दिया। उसके बाद होता है कि उसको प्यूरिफाई करना, कर दिया। अब, अब हमारा काम होता है सल्फर ट्राइऑक्साइड बनाना। अब सल्फर ट्राइऑक्साइड हमारा तभी बनता है जब हम अपने सल्फर डाइऑक्साइड का ऑक्सीडेशन कर दें। और अब उसका ऑक्सीडेशन के लिए क्या करेंगे, ये रहा आपके सामने। देखिए, अगर आपने इसकी ऑक्सीडेशन करनी है ना, तो सबसे पहले तो हमें चाहिए थी clean gaseous mixture of sulphur dioxide and air. ये दो चीजें मुझे चाहिए होती हैं और उसको फिर पास किया जाता है कॉन्टैक्ट टावर के अंदर। नहीं समझ में आ रहा? चलिए मैं आपको समझाता हूं मैं क्या बोलना चाहता हूं। देखिए, जैसे मैंने आपको कहा था कि हमारे पास ऑलरेडी सब कुछ हो चुका है, हमने प्यूरिफाई कर दिया, सब कुछ कर दिया। और प्यूरिफाई करने के बाद ना एक्चुअलिटी में क्या है, थोड़ा सा आप यहाँ पे समझने की कोशिश करें। ये जो आप यहाँ देख रहे हो ना पाइपें, ये एक्चुअली ना आयरन की पाइप्स होती है। किसकी? आयरन की, ठीक है। मैं आपको दिखाता हूँ कैसा दिखता है ये। ना कुछ इस तरह की पाइप्स होती हैं, जैसे मान लो ये पाइप्स है, ठीक है। इन पाइप्स के अंदर ना शेल्फ्स बने होते हैं, ऐसे अलग-अलग शेल्फ्स होते हैं। जैसे ये एक शेल्फ हो गया, ये दूसरा शेल्फ हो गया, ये तीसरा शेल्फ हो गया, और ये परफोरेटेड होते हैं। परफोरेटेड होते हैं, इसमें छेद बने होते हैं, जैसे छेद है, ऐसे छेद पड़े हैं, ठीक है, ये छेद है इनमें, ताकि गैस जो है आर पार इसमें से आसानी से निकल सके, ठीक है। अब इन छेदों के ऊपर, इन छेदों के ऊपर ना आपका कैटलिस्ट रखा जाता है, और यहां पर जो हम कैटलिस्ट का इस्तेमाल करते हैं वो होता है वेनेडियम पेंटॉक्साइड। कौन सा? Vanadium pentoxide, that is pentoxide, ठीक है। ये है फॉर्मूला है वी टू ओ फाइव, तो ये इसका फॉर्मूला है। तो यहां पर वो क्रिस्टल रख दिया जाएगा, यहाँ पे, यहाँ पे, यहाँ पर, यहाँ पर, ऐसे शेल्फ में वो क्रिस्टल रख दिए जाते हैं। तो एक मतलब कैसे थोड़ा सा वार्म, ठीक है, थोड़ा सा आपका कहते हैं ना होता है प्री हीटेड मिक्सचर है ना हमारा सल्फर डाइऑक्साइड एंड एयर जो ऑक्सीजन जो है, उसको इसके थ्रू पास किया जाएगा। अब जैसे जैसे वो इसमें से पास होगा, हाँ जो टेम्परेचर है वो लगभग 450 डिग्री सेल्सियस तक मेंटेन किया जाता है आपका। और एक बात मैं आपको और बता दूं, ये जो हमारा ऑक्सीडेशन है ना, ये एक एक्सोथर्मिक रिएक्शन होता है। इसको बस एक बार हीट करने की जरूरत होती है, उसके बाद जो अमाउंट ऑफ हीट ये खुद जनरेट कर रहा है ना, उससे ये लगातार हीटेड फॉर्म में रहता है, उसको बार बार हीट करने की जरूरत नहीं पड़ती क्योंकि एक्सोथर्मिक नेचर के अंदर है। That is the reason behind it, ठीक है। अब होगा क्या, यहां से हमारी जो गैस है वो ऊपर की तरफ जाएगी, जैसे जैसे गैस ऊपर जाएगी, यहाँ पर जितने भी आपको यहाँ पे आपकी जो कैटलिस्ट है वो उससे रिएक्ट करेगा, ऑक्सीजन की प्रेजेंस वहां पे है ही है, दोनों मिलके सल्फर ट्राइऑक्साइड बनाएंगे और लार्ज अमाउंट ऑफ जो हीट है वो आपका जनरेट हो जाता है। I hope यार कुछ बात तो समझ में आई होगी, ऐसा तो है नहीं कि क्लियर हुआ नहीं होगा, है ना।
इजी है, क्लियर हो जाएगा बेटा ये वाली बात तो आपको, वेरी गुड। अब बात रह जाती है कि वापस चलते हैं और अपने रिएक्शंस इन सब के बारे में बात करते हैं। सो बेटा रिएक्शंस क्या हैं आपके? रिएक्शंस तो देखो बहुत ज़्यादा सिंपल है आपका, मैंने आपको ऑलरेडी इसके बारे में बता दिया है कि यार करना क्या है आपने। तो स्टेप नंबर वन तो है यार आपका यही है कि आ, आपका सल्फर डाइऑक्साइड है, उस सल्फर डाइऑक्साइड को हमने ऑक्सीजन के साथ बेटा यहाँ पे रिएक्ट करा देना है, ठीक है। ये लीजिए मैं करके दिखाता हूँ कि मेरे पास है सल्फर डाइऑक्साइड और सल्फर डाइऑक्साइड को ऑक्सीजन से मैंने करा दिया रिएक्ट, और ये रिवर्सिबल रिएक्शन है। तो रिवर्सिबल रिएक्शन के लिए हम इस तरह से निशान लगाएंगे। टेम्परेचर रहेगा 450 डिग्री सेल्सियस का, 400 टू 450 डिग्री सेल्सियस हमारा होता है। और वी टू ओ फाइव लीजिए, वी टू ओ फाइव की बात भी हमने कर ली, ठीक है। और बस हमारा एस ओ थ्री जो फाइनली मुझे ये चाहिए, एस ओ थ्री ये चाहिए मुझे फाइनली, तो ये हमने बना लिया। और लास्ट, क्योंकि साथ में बहुत ज़्यादा हीट प्रोड्यूस होती है इसलिए ट्रायंगल जरूर दिखाएं, क्योंकि ये एक एक्सोथर्मिक रिएक्शन है आपका, ठीक है। तो इसमें गलती ना हो ये समझ जाना, बाकी तो कुछ है ही नहीं यार। हाँ ठीक है, अब इसको यहाँ टू कर दो तो सिक्स हो गया, यहाँ पे टू कर देंगे तो ऑटोमेटिकली ये भी सिक्स होगा। तो ये एक तरह से बैलेंस्ड इक्वेशन यहाँ पे आपकी बन जाती है, है ना। सिंपल कितना ज़्यादा, मैंने आपको पहले ही कहा यार इतना टफ तो ये है ही नहीं है, just you you need to understand कि यार बेसिक बेसिक बातें क्या हैं, और फिर आराम से आप कर पाएंगे, कोई इतनी बड़ी चीज़ होती नहीं है, ठीक है जी। चलिए अब यहाँ तक तो मैं आपको ले गया। अच्छा, इसके बारे में जैसे मैंने एक्सोथर्मिक के बारे में कहा था ना, उसका एक छोटा नोट लिखा हुआ है, वो नोट भी एक बार देख लेते हैं। और वो नोट ये है कि since the reaction is highly exothermic the catalyst is heated only in the beginning. मतलब उसको एक बार आप स्टार्टिंग में गर्म करेंगे तो उसको बार बार गर्म करने की जरूरत नहीं है आपको, बस आपने एक बार गर्म कर दिया, that's it. उसके बाद लगभग जो उसका टेम्परेचर है वो अपने ही हीट से मेंटेन रहता है, तो उसको कोई प्रॉब्लम नहीं होती है। तो तीन प्रोसेसेस आई होप आपको समझ में आ गए होंगे कि क्या किया हमने, है ना। अब अब नेक्स्ट हमारे मन में आता है कि सर सल्फर ट्राइऑक्साइड तो बन गया, अब बस हमने यही करना है ना, पानी में मिलाओ और आंसर हमारे पास सल्फ्यूरिक एसिड बन जाएगा। अरे नहीं बनता, अभी भी एक स्टेप बीच में है, वो ये कि हमने सल्फर ट्राइऑक्साइड को अब प्रॉपरली एब्जॉर्ब करवाना है पानी के अंदर। अब प्रॉब्लम पता क्या है, मेरे पास समझने की कोशिश करें क्या होता है, मैं आपको समझाता हूँ ये चीज़ क्या है ना कि सल्फर ट्राइऑक्साइड ना अगर मैं डायरेक्टली पानी में ऐड कर दूं तो large amount of heat produce होती है। तो large amount of heat produce होने की वजह से बुलबुले उठते हैं, ऐसे बाहर की तरफ पानी छलक के बाहर आता है, तो प्रॉपरली ये मिक्स ही नहीं हो पाता पानी के अंदर, ठीक है। छोटे छोटे ड्रॉपलेट्स जो है सल्फ्यूरिक एसिड के वो बन पाते हैं। तो इस चक्कर में ना एक बीच में छोटा सा प्रोसेस और है जिसको हम कहते हैं एब्जॉर्प्शन टावर।
एब्जॉर्प्शन टावर के बीच में क्या होता है, उसके अंदर ना ऊपर से सल्फर डाइऑक्साइड की ना स्प्रिंकलिंग की जाती है। ऐसा करने से जो ओलियम है, मतलब जिसको हम पायरोसल्फ्यूरिक एसिड कहते हैं, वो हम एक्चुअली में क्रिएट करते हैं, ठीक है। I tell you यार, स्टेप बाय स्टेप समझाता हूँ। देखिए क्या है कि अब नेक्स्ट स्टेप क्या होगा, नेक्स्ट स्टेप मैं आपको एक काम करता हूँ, दिखाता हूँ, दिखाने से ना और क्लैरिटी होती है एक्चुअली में। ये देखिए क्या है ना, ये है वो जिसके बारे में बात कर रहा था, ये वो टावर है, ये है एब्जॉर्प्शन टावर। इस एब्जॉर्प्शन टावर के अंदर हम कॉन्सेंट्रेटेड सल्फ्यूरिक एसिड, जो कि आप देख सकते हो 98% आपका प्योर फॉर्म के अंदर है, इसको फॉल करवाया जाता है। और इसका फायदा, या देखो यार, फायदा तो यही है कि आपका जो सल्फर ट्राइऑक्साइड है that is SO3, वो मेरा H2SO4 के साथ करेगा रिएक्ट, और रिएक्ट करने से बन जाएगा H2S2O7। इसको ओलियम कहा जाता है, ओलियम कहा जाता है। हाँ, इसका एक और नाम भी है जो मैंने आपको बताया था, that is pyrosulphuric acid. वो इजी है बट यार रख पाओगे, कोई बात नहीं, ठीक है। सल्फ्यूरिक एसिड, तो इसको पायरोसल्फ्यूरिक एसिड के नाम से हम जानते हैं, ठीक है। अब ये जो हमारे पास ओलियम तैयार हो गया ना, इसका बड़ा फायदा है यार। अब इस ओलियम को हम पानी के साथ मिला के डाइल्यूट, एक डाइल्यूशन टैंक आ गया लास्ट में, उसके अंदर मिला के ना अपना सल्फ्यूरिक एसिड जो है वो अपना बना लेंगे। तो ये पूरा स्टेप है इसके अंदर का। क्यों इजी लगा ना? बाकी चलो मैं क्या कर दिखाता हूँ। देखिए पांचवा और आखिरी स्टेप है। पांचवा और आखिरी स्टेप क्या है कि डाइल्यूशन करना है हमें ओलियम का। सो ओलियम जो है, है ना, जो है उसको हम अपने डाइल्यूशन टैंक के अंदर डिपेंडिंग अपॉन कितना हमें डाइल्यूट फॉर्म में चाहिए पानी उसमें मिक्स कर देते हैं, और पानी मिक्स करने के बाद हमें हमारा सल्फ्यूरिक एसिड मिल जाता है फाइनली। तो देखो बहुत सिंपल सा था, मैं at the same time you have to understand बेटा ये स्टेप बाय स्टेप कैसे है और क्यों है आपका, ठीक है। तो देखिए जो मैंने आपको कहा मैं वो करके दिखा देता हूँ। सो ओलियम जो था H two S two O seven, oleum तैयार हो गया। इसको हमने पानी के साथ मिक्स कर देना है। लीजिए finally H two S O four that is sulphuric acid, और ये टू डबल फॉर्म में आएगा, तो ये हमें फाइनली मिल जाता है। और ये है आपका फाइनली मैन्युफैक्चर का तरीका। क्या पता आगे जाके एंटरप्रेन्योर बनना हो आपने तो, तो आपको तरीके पता होने चाहिए ना किस तरह से करना है। तो ये सारा प्रोसेस है, तब याद करना मेरे को, ठीक है। <laughs> तो अभी के लिए I hope ये आप अच्छी तरह समझ गए होंगे कि किस तरीके से और क्या हमने यहाँ पे किया है। हाँ, अगर मन में अभी भी आपको आ रहा है कि सर अगर मान लो कोई पूछ लेता है कि सल्फर ट्राइऑक्साइड जो है हम उसको पानी में क्यों नहीं डायरेक्टली डिसॉल्व करते, तो ये रहा इसका आंसर, नोट है, लिख लीजिए, आपके ही काम आएगा। कहता है कि since sulphur trioxide does not dissolve in water satisfactorily and it gives a lot of heat and forms misty droplets of, uh, of sulphuric acid, so it is not directly absorbed by water. तो मैंने आपको ऑलरेडी एक्सप्लेन किया है, ये आपका आंसर है और I hope इसके बाद आपको कोई प्रॉब्लम नहीं आएगी, है ना। चलिए अब अब हमने फाइनली ये करना है कि फेवरेबल कंडीशंस क्या हैं, ठीक है, for the conversion of SO2 to SO3। देखिए एक बार बता देता हूँ कि अगर सल्फर डाइऑक्साइड को मुझे सल्फर ट्राइऑक्साइड बनाना है CONTACT PROCESS के अंदर, तो ऐसा तो है नहीं कि हम सिंपली बना लेते हैं। कई सारी कंडीशंस थे, अगर आपको याद हो मैंने क्या बताया था कि यार हमें एक तो कैटलिस्ट चाहिए होता है, या प्लेटिनम हम यूज़ कर सकते हैं, या वेनेडियम पेंटॉक्साइड यूज़ कर सकते हैं। हम पेंटियम, हम प्लेटिनम क्यों नहीं यूज़ करते यार, महंगा ही बहुत है, बहुत महंगा है, ठीक है ना। तो उसके बाद और क्या फेवरेबल कंडीशंस थे, इसमें प्रेशर भी मेंटेन करना पड़ता है हमें, ठीक है, टेम्परेचर भी मेंटेन करना पड़ता है। तो ये सारी बातें हमने इसमें बात करनी है, जल्दी से खत्म करते हैं, ठीक है। देखिए सबसे पहला आता है कि ये एक एक्सोथर्मिक रिएक्शन है और एक्सोथर्मिक रिएक्शन जो है वो हमेशा फेवर करता है लो टेम्परेचर को, ठीक है। तो हम क्या करते हैं कि इनिशियली उसको 410 या 450 डिग्री सेल्सियस पे स्टार्ट करते हैं, उसके बाद ये खुद की हीटिंग की हेल्प से ही लगातार ये आपका चलता रहता है, तो इसलिए कोई फर्क नहीं पड़ता। तो ये मेरा सबसे पहला पॉइंट हो गया, ठीक है। नेक्स्ट पॉइंट क्या है, high pressure. Of course high pressure, देखिए क्या होता है कि अगर आपने किसी गैस को कन्वर्ट करना है, ठीक है, या जब आप उसको जनरेट कर रहे हो तो बाय वॉल्यूम अगर वो बहुत कम बन रहा है तो क्या होगा। तो पहले हम इसको पढ़ के देखते हैं। देखिए क्या कहता है, high pressure favours a reaction because जो प्रोडक्ट आपका बन रहा है, product formed has less volume that reactant, ठीक है, but the acid resistance tower इतनी भी हाई जो है प्रेशर को विथस्टैंड नहीं कर सकता, मतलब वो टूट सकता है। इस चक्कर में हम उसका जो प्रेशर है वो मेंटेन करते हैं 1 से 2 एटमॉस्फेयर, बस उससे ज़्यादा नहीं हम करते। तो हाई प्रेशर हमें चाहिए होता है, ठीक है ना, किसी भी आ, या देखो क्या होता है ना, ये गैस से हम बात कर रहे हैं, जो गैस होती है वो फ्रीली ना मूव करे, प्रेशर मेंटेन करना जरूरी होता है ताकि एक प्रॉपर वे में रिएक्शन जो है वो आपके टेक प्लेस कर सके, ठीक है। इसके अलावा नेक्स्ट पॉइंट हमारे पास आता है कि यार हम एक्सेस ऑफ ऑक्सीजन, जैसे मैंने आपको ऑलरेडी बताया यार कि ऑक्सीजन की हमें बहुत रिक्वायरमेंट होती है, तभी जाके हमारा सल्फर जो ट्राइऑक्साइड है वो हमें मिलता है। और फोर्थ पॉइंट, सुटेबल कैटलिस्ट होना बहुत इंपॉर्टेंट है। सबसे बढ़िया हम यहाँ पे वेनेडियम पेंटॉक्साइड भी यूज़ कर सकते हैं और प्लेटिनम का इस्तेमाल भी किया जा सकता है, पर जो प्लेटिनम है यार वो महंगा बहुत है, तो महंगा भी होता है और दूसरा क्या है कि वो बहुत जल्दी ना आपका पॉइजनड हो जाता है आर्सेनिक ऑक्साइड की प्रेजेंस में। तो पहली बात तो हम अपनी तरफ से ट्राई तो करते हैं कि यार बिल्कुल ही रिमूव हो जाए, अगर थोड़ा सा भी रह गया तो उसने तो मेरे कैटलिस्ट को ख़राब कर देना है, ठीक है। तो इस चक्कर में हम वेनेडियम पेंटॉक्साइड का इस्तेमाल करते हैं। और फाइनली बता ही दिया आपको कि वेनेडियम पेंटॉक्साइड ही हम एज ए कैटलिस्ट यूज यहाँ पे करते हैं।
सो, ये आई होप ये जो फेवरेबल कंडीशंस हैं वो अच्छी तरह आपको समझ में आ गई होंगी। इसके अलावा अब जल्दी से हम सारे को समअप कर देते हैं, खत्म कर देते हैं इस चीज को। तो कैसे करेंगे, देखिए बहुत ईजी है, ये लीजिए, ये पूरा समअप है, ये पूरा बता रहा CONTACT PROCESS के बारे में। स्टेप नंबर वन क्या था, सल्फर डाइऑक्साइड को बना, बनाने के दो तरीके। पहला तरीका क्या है कि या तो लुजियाना सल्फर लेके उसको बर्न कर दीजिए जो बहुत प्योर होता है आपका। दूसरा क्या था, आपके पास आयरन पायराइट है, आयरन पायराइट को आप ऑक्सीजन के प्रेजेंस में बर्न कर, रोस्टिंग कर दें, बेसिकली बर्न, बर्न कर दें तो आपका सल्फर डाइऑक्साइड तैयार होता है। उसके बाद नेक्स्ट क्या था, उसको प्यूरिफाई करिए, प्लीज प्यूरिफाई करना वेरी वेरी इंपॉर्टेंट। प्यूरिफाई करने के बाद उसको आप चैम्बर में लेके जाते हो जहां पर ये कैटलिस्टिक ऑक्सीडेशन इसकी टेक प्लेस करती है, वो देख रहा है आप यहाँ पे, अ, वेनेडियम पेंटॉक्साइड या प्लेटिनम का आप इस्तेमाल करके ये कर सकते हैं। इसके बाद नेक्स्ट हमारे पास जो सल्फर ट्राइऑक्साइड हमारा बनता है उसको हम डायरेक्टली पानी में मिक्सअप नहीं कर सकते, ठीक है, बहुत एक्सोथर्मिक रिएक्शन आपका है और प्रॉपरली डिसॉल्व नहीं होता। फिर हम क्या करते हैं कि सल्फ्यूरिक एसिड जो कॉन्सेंट्रेटेड फॉर्म के अंदर होता है उसको इसमें मिक्स किया जाता है ताकि, अ, ओलियम तैयार हो सके, और जो ओलियम हमारा बनता है उसके बाद जाके उसको डाइल्यूट करके हमारे पास सल्फ्यूरिक एसिड तैयार होता है। सो, इस तरीके से ये पूरा जो प्रोसेस है आपका टेक प्लेस करता है। सो आई होप आपको ये सारा प्रोसेस अच्छी तरह समझ में आ गया होगा, ठीक है। तो आज के लेक्चर के अंदर हमने ये जाना कि सल्फ्यूरिक एसिड को कैसे प्रिपेयर किया जाता है, एंड आई होप आपको एक एक बात अच्छी तरह समझ में आ गई होंगी। और अगर आपको मेरी वीडियो पसंद आ रही है तो please like it, share it and subscribe it. आज के लिए बस इतना ही, थैंक यू सो मच।